नमस्ते बच्चो आज हम घटक पाज बसंत गीत इस कविता पूँ सिखेंगे इस कविता के कवी है चंद्र प्रकाश चंद्र बच्चो पहले हम कवी चंद्र प्रकाश चंद्र जी का परिचे कर लेंगे कवी चंद्र प्रकाश चंद्र जी इनका जन्मा 3 अक्टूबर 1957 में बुलंद शहर में उत्तर प्रदेश इस प्रांद में हुआ है कवी चंद्र प्रकाश चंद्र जी हिंदी जगत के बहुत ही बड़े प्रतिभाशाली कवी है उनकी कुछ रचनाय इस प्रकार की है ख्याल उपर और उपर यह एक लगुखता उनकी प्रसिद्ध है टेली फिल, गीत, बाल गीत, आधी रचनाय भी उनकी रसिद्ध होई है कवी चंद्रप्रकाश, चंद्रजी, एक कवी लेखक, निर्देशक, अभिनेता और बवुप्रतिवा के धनी है उन्होंने विवीत पत्र-पत्रिकाव में लेखन किया है प्रस्तुत कविता में याने बसंत गीत, इस कविता में कवी ने बसंत रुतु में होने वाले परिवर्त, प्रभाव और प्राणियों में फैले उल्हास को दर्शया है जब हम बसंत रुतु में जिधर भी देखते है जिधर जिधर हमारी दुरुस्टी जाती है उधर उधर चारो तरफ सारे प्रकृति में हमें एक नया बदलाव दिखाई देता है चारो तरफ हरियाली है हरियाली चाय हुए हमें नजर आती है पशू पक्षी बड़े तसन दिखाई देते हैं तो बड़े ही उचित धंग से कभी नहीं इस प्रकृति का संदरिय उल्हास और एक अच्छी परिवर्तन को इस कविता में वर्णन किया है तो चलो इस कविता का हम पहले गाहिन कर लेंगे हुए हुए हुए